Hi friends, welcome back to our channel. तो आज हम बनाएंगे एक किलो चना दाल के बेसन के लड्डू। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो ये मैंने चना दाल लिया और इसे अच्छी तरह मैंने साफ़ करके लिया है। अब इसे हम कढ़ाई में फ्राई करेंगे। कढ़ाई में हम ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच घी और घी थोड़ा गर्म हो जाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे चना दाल। ये एक किलो बेसन के लड्डू हम बनाएंगे और चना दाल को हमें अच्छी तरह लो टू मीडियम फ्लेम पे भूनना है लगभग 20 से 25 मिनट के लिए। चना दाल थोड़ी गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हमें भूनना है अच्छी तरह। जितना आप अच्छा बेसन भूनोगे उतने ही अच्छे हमारे लाडू बनते हैं और बहुत ही ऐसे टेस्टी बनते हैं। और इसे अच्छी तरह भूनना है, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं करना है तो ये जल जाएंगे। ये देखिए ऐसे गोल्डन कलर आने तक भूनना है हमें और थोड़ा पाँच मिनट भूनेंगे और ये हमारे चना दाल भून के रेडी है। अब हम प्लेट में निकाल के लेंगे और इसे ठंडा हो जाने के बाद इसे हमें चक्की में पीस के लाना है। तब तक हम रवा फ्राई करेंगे और कढ़ाई में हम ऐड करेंगे तीन से चार छोटे चम्मच घी। घी से बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आती है। और घी थोड़ा गर्म हो जाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे दो छोटी कटोरी बारीक सूजी ऐड करेंगे। मोटी सूजी नहीं लेनी है हमें, छोटी बारीक वाली सूजी लेनी है। और इसे हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर हमें भून के लेना है और अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन होने तक हमें रवा भूनना है। और ये देखिए रवा भी हमारा अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल के लेंगे और ये दाल भी अच्छी तरह पीस के लाना है हमें। और ये मैंने इलायची लिए दो बड़े चम्मच और एक गुड़ लिया है। हम गुड़ के बनाने वाले हैं इसलिए मैंने गुड़ लिया है और आधा किलो गुड़ लिया है मैंने। अब हम बेसन जो पीस के लाया था वो फिर से फ्राई करेंगे। और कढ़ाई में मैंने चार बड़े चम्मच घी लिया है और इसे हमें फिर से लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें भून के लेना है। अच्छी तरह भूनना है जब तक बेसन हमारा ब्राउन ना हो जाए। जितना हमारा बेसन भूनता है उतने ही टेस्टी बनते हैं, ज़्यादा भी भूनना नहीं है, नहीं तो वो कड़वा लगेगा। और बेसन हमारा अच्छी तरह भून के हो चुका है और इसे हम प्लेट में निकालेंगे। प्लेट में निकालने के बाद अब इसमें हम ऐड करेंगे रवा जो हमने भुना हुआ था वो वाला ऐड करेंगे और इसे भी हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब हम ऐड करेंगे गुड़। ये मैंने आधा किलो गुड़ लिया है। इसे अच्छी तरह बारीक टुकड़ों में कट करना है, वो भी हमें मिक्स करना है। जब बेसन गर्म होता है तभी हमें गुड़ ऐड करना है और उसके बाद हम इलायची पाउडर ऐड करेंगे। और अच्छी तरह हमें हाथों से गुड़ ऐसे फोड़ के लेना है। और ये मैंने पाव भाजी स्मैशर लिया है, उससे भी हम करेंगे क्योंकि बेसन गर्म होता है इसलिए।
और ये स्मैश करने के बाद फिर से हाथों से हेल्प से इसे मिक्स करना है ताकि गुड़ हमारा अच्छी तरह बेसन में मिक्स हो जाए। और ये हमारा गुड़ अच्छी तरह बेसन में मिक्स हो चुका है। और यहाँ पे मैंने घी गरम के लिए रखा है और ये 1 कप घी है। इसे हम गरम करेंगे। गरम हो जाने के बाद थोड़ा-थोड़ा करके हम घी ऐड करेंगे, ज़्यादा भी घी नहीं ऐड करना है, नहीं तो हमारे लड्डू नहीं बनेंगे। और इसे चम्मच की हेल्प से हमें मिक्स करना है। थोड़ा-थोड़ा करके हम घी ऐड करेंगे, एक साथ घी ना डालें। और इसे फिर से हमें अच्छी तरह मिक्स करना है। घी कम लग रहा है, आप लड्डू ऐसे बना के चेक कीजिए कि बन रहे हैं या नहीं। बाद में हमें हाथों की हेल्प से भी इसे हमें अच्छी तरह मसलना है और हम चेक करेंगे लड्डू हमारे बन रहे हैं या नहीं। लड्डू बन रहे पर घी थोड़ा कम लग रहा था, इसलिए मैंने थोड़ा और 3 बड़े चम्मच ऐड किया है। और इसे फिर से हमें अच्छी तरह मिक्स करना है, हाथों की हेल्प से ही मिक्स कीजिए ताकि वो अच्छा मिक्स हो जाए। और ये देखिए लड्डू हमारे बन गए और शाइन भी बहुत ही अच्छी आ रही है, इसका मतलब परफेक्ट घी है इसमें। और ये सारे बेसन के लड्डू हम बना के लेंगे। ज़्यादा घी ऐड करेंगे तो हमारे लड्डू अच्छी तरह शेप में नहीं आएंगे, इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके घी ऐड कीजिए और अच्छी तरह इसके लड्डू बना के लेंगे। और ये मैंने सारे लड्डू बना के लिए और ये हमारे बेसन के लड्डू बन के रेडी है। देखिए बहुत ही अच्छा टेक्सचर आया है और खस्ते भी बने हैं। तो हमारे बेसन के लड्डू बन के रेडी है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and happy diwali.